क्या आप एक नए घर में शिफ्ट हो रहे हैं और इंटिरियर, फर्निचर, पेंट, पी ओपी ये सभी बेजिक चीज़े करवाने की सोच रहे हैं पर इस चीज़ को लेके कन्फियूस्ट है कि इसके लिए कितना कॉस्टिंग, कितना खर्च हो सकता है अगर ऐसा है तो you are at the right place इस वीडियो को पूरा देखे नमस्कार दोस्तों मैं हूँ प्रतीक और स्वागत है अप सबका मेरी चैनल सिविल एंजिनियरिंग फोरम में आज के इस वीडियो में हम एक 3BH के जो की 1100 स्क्वेर फीट का है इस example के साथ ये देखेंगे कि इसमें ये सभी चीज़ पेंट, P.O.P और फरनीचर करवाने में आपको कितना खर्च हो सकता है तो ये calculation स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बता देना चाहूंगा कि interior design actually 3 types में divided है expensive range, medium budget range और affordable range expensive में हम ultra premium quality और luxurious design देखते हैं costing चाहे कितना भी हो और affordable range में हम जिर्फ basic necessities देखते हैं और ये सस्ता design होता है पर आज हम medium budget range consider करके इस 3 BHK की interior designing का cost calculate करेंगे तो चलिए बीना आपका time waste किये हम शुरू करते हैं P.O.P या फिर fall ceiling और उसके electrical work के cost estimations है तो अगर आपका घर तकरीबन 1100 square feet का है तो उसमें बेडरूम्स, hall और dining room में P.O.P या फिर fall ceiling करवाने में आपको तकरीबन 3 लाख रूपे का खर्च हो सकता है ये medium budget हम consider कर रहे हैं देखिए ये P.O.P, electrical work, lighting ये सभी चीज़ों में मतलब medium budget range ही हमने consider की है जहां पर basic necessities के साथ हम थोड़ी सी extra चीज़, decorative चीज़ भी include करेंगे तो P.O.P या फिर fall ceiling का खर्च यहां पर हो जाएगा 3 लाख रूपे और P.O.P के electrical work और lighting का खर्च हो जाएगा तकरीबन 0.5 लाख यानि की 50,000 रूपे तो यह plaster of Paris या will for selling और उसका electrical work में total हो जाएगा 3.5 लाख रूपी तो based on this अगर आपका घर थोड़ा चोटा है यानि की 2BH का है तो आप relatively इसका जो cost है वो कम कर सकते है और यह relativity आप सभी चीजों में या पर इस वीडियो में जो दिखा है हमेने उसमें relate कर सकते है ताकि आप 2BH के का या फिर आपके वापे जितने square feet carpet area है उसका estimate निकाल सके नेक्स्ट हम बात करेंगे furniture की तो यह 3BH किचन 1100 square feet के हम apartment बोल सकते है या फिर घर हो तो यह भी 1200 square feet का है तो इसमें furniture का कितना खरच है उसके बारे हम detail में बात करेंगे तो basic necessities जो है sofa, TV unit और dining table यह अच्छी quality का vineyard based या फिर laminate based अगर हम बनवाते है या फिर बाहर से ready made खरीता है तो तकरीबन यह 300 का मिला करके हो जाएगा 2,00,000 रूप है फिर double bed यानि कि king size bed की अगर हम बात करें तो 3 रूप में अगर हम king size bed बनवाए तो इसका खर्च हो यह होंगे तो यह तीन बनवाने का खर्च भी हम 2,00,000 रूपे consider करेंगे फिर बात आती है dressing की एक decent सा दिखने वाला बड़े mirror वाला जो dressing है वो बनवाने में खर्च हो जाएगा total 1.5 lakh मतलब तीन अगर ऐसा है dressing बनवाते है तो और सबसे expensive चीज furniture में जो आती है वो है kitchen देख service platform के नीचे और उसके 5 feet उपर भी हम cupboard बना सकते हैं तो यह सभी चीज़े consider करके फिर chimney का खर्च यह सभी चीज़े include करें तो टोटल हो जाएगा 2.5 lakh रूपी और इन सभी चीज़ों का total हम देखे so far TV unit dining table double bed wardrobe dressing kitchen यह सभी चीज़े consider करें तो टोटल इसका हो जाएगा 10 lakh रूप पर उसके लिए क्या है कि मैं affordable range वाला लगसे एक वीडियो बना दूँगा जिसके link भी मैं इसके description में डाल दूगा तो you can find that next अगर हम बात करें paint की मतलब wall paint की हम बात करें तीस में यह चीज़ हम consider कर रहा है कि आपकी जो walls है क्योंकि अपने नहीं आगर खरीदा है तो वह finished put based putty लगा दी है इसमें already तो इसमें material प्लस लेबर यह दोनों consider करके total हो जाएगा एक लाक रुपए जिर्फ wall painting का खर्च अगर आप इसके बारे में detail में देखना चाहते है कि wall paint कराने में कितना खर्च हो सकता है और इसके square feet हम कैसे calculate कर सकते है इसके बारे में अगर आप detail में जानना चाहते है तो इसके regarding beam and link description box में डाल दी है तो आप वो भी check कर सकते है पर यहां पर हमने जो estimate डाला है एक लाक रुपए वह एक अच्छी वाली brand का डाला है जैसे कि suppose Asian paints की royal series जो की सबसे premium quality की series हम बोल सकते है तो paint का खर्च हो जाएगा एक लाक रुपए अब हम 14.5 लेक रुपीज तो यह होगा आपके interior design विर इसके material और labor का total cost तो based on your requirement आपकी जितनी requirement है उसके base पर आप इसमें चीज़े कम या विर ज्यादा कर सकते है तो दोस्तों उमीद करता हूँ आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा और अगर ऐसा है तो इसे like कर दीजिए औ summary channel civil engineering forum को subscribe जरूर करें this is all for today thank you for watching